नमस्कार, rim_defence_academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। तो सौभाग्य है मेरा कि मुझे तीन बेटियों से एक साथ मिलने का मौका मिल रहा है जिनका एक सिलेक्शन हो चुका है फाइनली, और उन्हीं से हम आज सारी चीज़ जानेंगे कि उन्होंने कैसे तैयारी की, रिटन एग्ज़ाम की, फिजिकल तैयारी कैसे की और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए तैयारी करते समय। तो सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ इन बेटियों का, इनके संस्कार का, इनके पेरेंट्स का कि इन्होंने सिलेक्शन के बाद समय निकाला और अपने गुरुजनों से मिलने के लिए एकेडमी में आई, तो ये बहुत बड़ी बात है। वैसे तो एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हम बहुत जल्दी करने वाले हैं, उसमें सारे बच्चों को एक साथ मिलाऊंगा आपसे। पूरे राजस्थान में फिजिकल तैयारी करने के लिए, चाहे रिटन एग्जाम की तैयारी करने के लिए, जो सिलेक्शन सभी राजस्थान policeconstable में हुए हैं इस बैच में, वो सौ से ज़्यादा बच्चों का ऑफलाइन बैच में, जो इन बच्चों ने यहाँ एकेडमी में रह के तैयारी की है, उनमें सौ से ज़्यादा बच्चों का फाइनल सिलेक्शन और ऑनलाइन एप्लीकेशन के माध्यम से जुड़े हुए बच्चों को अगर मिला के बात करूं तो कम से कम पाँच सौ बच्चों का पूरे राजस्थान police में rim_defence_academy से सिलेक्शन हुआ है। तो ये बहुत बड़े गर्व की बात है हमारे लिए और ये सब आप सबके प्यार की वजह से, विश्वास की वजह से संभव हो पाया है। बच्चों ने भी बहुत मेहनत की है, तो इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, मेरा नाम Dimpal Sharma है और मेरा जयपुर कमिश्नरेट से फाइनल सिलेक्शन हो चुका है। ये मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था police में और मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही फाइनल सिलेक्शन हो गया। इसके लिए मैं रणवीर सर को बहुत बहुत thanks बोलना चाहूँगी। इन्होंने बहुत मोटिवेट किया रनिंग के टाइम पे और साथ में मैं विजेंद्र सर को, रितु मैम को भी thanks बोलना चाहूँगी क्योंकि उन्होंने भी ग्राउंड में हमें बहुत सपोर्ट किया। मैं सर को यूट्यूब पे फॉलो करती थी दो साल से और मैं सर के सारे वीडियोस देखती थी और मैं बहुत मोटिवेट हुई उनसे वीडियो से। तो फिर मैंने rim_defence_academy ज्वाइन करने का डिसीजन लिया और उसके बाद में मुझे रियली बहुत प्रॉफिट मिला और मेरा फाइनल सिलेक्शन हो गया। और जो नई तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उसके लिए मैं बोलना चाहूँगी कि rim_defence_academy Rajasthan में बेस्ट अकेडमी है। तो
कैसे बेस्ट है बेटा?
फिज़िकल में बहुत बेस्ट है और सर भी पूरी तरीके से मोटिवेट रखते हैं और कभी भी निराश नहीं होने देते किसी भी स्टूडेंट को। तो बहुत अच्छी अकेडमी है।
सबसे पहले मैं रणवीर सर का धन्यवाद करना चाहूँगी, इन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट करा। मेरा नाम Anguri Meena है और मेरा जोधपुर कमिश्नरेट और सी I D I B दोनों से सिलेक्शन हुआ है। मैंने पहले यहाँ से चार फिजिकल क्लियर करे हैं। पहले मेरिट में भी रही हूँ, तो मेरिट में रहती थी तब सर से मैं बात करती थी, जिसकी वजह से मैं दोबारा कोशिश कर पाई और पढ़ पाई। मेरा दो साल से कहीं भी नहीं हो रहा था। मेरा पटवार में रही, delhi police, Rajasthan police, video pre हुआ, मेंस में नहीं हुआ। कभी लगता ही नहीं था कि मेरा सिलेक्शन होगा। कल भी मैंने रिजल्ट नहीं देखा, मैंने कभी नहीं देखा, अब देखना ही बंद कर दिया था।
उसके बाद हो गया तो उसके लिए मैं रणवीर सर को बहुत बहुत thank you कहना चाहूँगी। और मेरे मम्मी पापा उनका भी बहुत सपोर्ट रहा और सबसे ज़्यादा मेरा जो सपोर्ट करा वो छोटे भाई ने करा, क्योंकि वो इतना छोटा था, सोलह साल का, फिर भी वो मेरे साथ मेरे जैसे एक एक साल से मेरे गांव जाता था।
आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Pooja Kumawat है और मेरा जयपुर कमिश्नरेट से फाइनल सिलेक्शन है। मैं यहाँ एकेडमी में पहले से sub inspector बैच के लिए, सब इंस्पेक्टर फिजिकल के लिए आई थी, बट अनफॉर्चुनेटली वो मेरा नहीं हो पाया। उसके बाद से लेकिन मुझे उस बैच की जो मेरी यादें थी और उस बैच का जो मेरा अनुभव था वो इतना अच्छा था कि मैंने policeconstable के लिए भी मैं, मेरे दिमाग में rim_defence_academy के अलावा कोई दूसरा नाम ही नहीं आया। उसके बाद मैं जब यहाँ policeconstable बैच के लिए, के लिए मैं जब यहाँ आई तो मुझे स्टार्टिंग में बहुत थोड़ा थोड़ा बहुत अजीब लगता था एक्सरसाइज वगैरह में और मतलब रनिंग में कॉन्फिडेंस नहीं आया था। लेकिन बस सर ये कहते थे, बेटा अपने आप पर, अपने आप पर आप यकीन रखो, आप कर सकते हो और आप कर लोगे। और सर आप ही की बातें थी कि हाँ हमने ये सब किया। मैं, मैं आज यहाँ तक कि के सफ़र के लिए मैं मेरे पेरेंट्स को, और आज मुझसे छोटा एक मेरा पाँच साल का भाई है, वो अपनी ट्वेल्थ के बाद की की जो अपनी रेगुलर स्टडी सर वो छोड़ के बीए प्राइवेट कर रहा है और सर वो मेरा खर्चा उठा रहा है। तो बस अब मैं आज मेरे पेरेंट्स को, सर को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगी। और मेरे भाई तो मतलब मेरा छोटा भाई होके उसने मेरे लिए बड़े भाई का, का, का फ़र्ज़ निभाया, तो मैं उसके लिए तहे दिल से मैं उसके आभारी हूँ। सब ये कहते थे मेरे को कि ना इतनी भीड़ है रिम एकेडमी में, तो भाई तुम, तुम वहाँ पे कि क्या ही, तुम वहाँ पे मतलब क्या ही कर सकते हो। लेकिन मेरी एक एक जो छोटी-छोटी गलतियाँ थी, जैसे मेरे को रितु दीदी ने कहा, रितु दीदी अगर बीच में भी रहती थी तो वो मुझे वहाँ तक नोटिस, लास्ट ट्रैक के एंड तक नोटिस करती थी। वो ये कहती थी तू वहाँ रुकी है, मैंने, मैंने तुम्हें देखा है। उसके अलावा जब हम लोग, आ, जब हम रेगुलर रनिंग करते थे तो उस वक्त विजेंद्र सर और रिंकू सर हमारी कंटिन्यू, कंटिन्यू हमें देखते रहते थे। तो वो ऐसे बोलते थे बेटा आपके पैर बज रहे हैं या, या फिर आप अंगूठे, अंगूठे आप अंदर देखकर चलो। तो उन्होंने काफ़ी ये छोटी-छोटी गलतियां हम पर पर्सनली एक-एक चीज़ को ध्यान देके और हमें काफ़ी, मुझे स्टार्टिंग में मेरी चालीस से और मैं जब वहाँ मैंने की तो लगभग तैंतीस के आसपास हो गई थी। तो सात मिनट का टाइम मैंने एक महीने और बीस दिन में, में, में मेरा कवर किया सर। तो उसके लिए मैं रिम एकेडमी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। यहाँ तक के सफ़र में रिम एकेडमी का मेरा एक साल तक का अनुभव है, तो वो ए, एक साल के सपोर्ट में मेरा काफ़ी चेंज हुआ है और मैं सर का बहुत ज़िंदगी भर आभारी रहूँगी कि इस सफ़र में रिम एकेडमी ने मेरा बहुत साथ दिया है। Thank you sir, thank you Rim family.
तो ये सब बच्चों का प्यार है और एक अच्छा वातावरण देने की हम कोशिश करते हैं। मेरी पूरी टीम को भी बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग मेरे साथ रात दिन काम कर रहे हैं। और जो बच्चे अब प्लान कर रहे हैं नई वैकेंसी की तैयारी करने का, तो उनको तुरंत तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। वैकेंसी का इंतज़ार नहीं करना है, वैकेंसी बहुत जल्दी आएगी, लेकिन उससे पहले आपको तैयारी पहले से कर देनी चाहिए। और जो बच्चे ऑफलाइन जयपुर नाके नहीं कर सकते तो वो ऑनलाइन भी तैयारी कर सकते हैं। rim_defence_academy एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, वो डाउनलोड करना और उससे चाहे रिटन एग्जाम की तैयारी है, चाहे फिजिकल की है, चाहे इंटरव्यू की तैयारी है, वो भी आप आराम से कर सकते हो। डिफेंस की कंप्लीट तैयारी करवाते हैं हम। जयपुर में है rim_defence_academy, हॉस्टल फैसिलिटी है गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए, और डिफेंस के सारे बैचेज लगातार साल भर एडमिशन चलते हैं, तो यहाँ आके आप तैयारी कर सकते हो। जो रिजल्ट का परसेंटेज है वो पूरे राजस्थान में नंबर वन है। मैं फाइनल सिलेक्शन के लिए तो हर बच्चे को नहीं बोल सकता, बट आपका विश्वास ज़रूर जीतने की कोशिश करूँगा, ऐसा मुझे मेरी टीम की वजह से पूरा विश्वास है। Thank you, जय हिंद।